नमस्कार to all class tenth information technology student. इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आया हूं term 2 का Practical Paper। तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन पेपर जो है term 2 का, term 1 में आपने ऑलरेडी ओवर राइटर और ओपन ऑफिस स्प्रेडशीट का जो है कंटेंट वो ऑलरेडी आपने कर दिया होगा। तो अब प्रैक्टिकल में बचता है ओपन ऑफिस बेस। तो term 2 के सिलेबस में जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस है वो मैंने लिए हैं ओपन ऑफिस बेस से। तो चलिए देखते हैं कैसा मैंने स्ट्रक्चर बनाया था कि यहाँ पे पहले CBSE ने सिलेबस में ये सारी चीजें टर्म वाइज बाइफर्केट करके नहीं दी थी, टर्म वाइज फिल्टर नहीं किया था। जो कंबाइन ओवरऑल जो एनुअल एग्जाम में होता था वही प्रैक्टिकल का स्ट्रक्चर था यहाँ पे। लेकिन जब term 1 के मार्क्स एंट्री की गई, term 1 की मार्क्स एंट्री में उन्होंने 25 मार्क्स का प्रैक्टिकल भी वहां पे दिया था। तो उस हिसाब से उस टाइम पर आपका प्रैक्टिकल हो चुका होगा। तो अब term 2 का प्रैक्टिकल जो है उसका स्ट्रक्चर मैंने यहाँ थोड़ा बहुत बनाया है मेरे हिसाब से। आपके टीचर या आप अगर खुद टीचर है तो अपने लेवल पे आप बना लीजिए या आप इसी स्ट्रक्चर को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं मैंने क्या स्ट्रक्चर बनाया है और किस हिसाब से यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल कंडक्ट करना है। और आप अगर स्टूडेंट हैं तो आपको इस प्रकार से आता है या कोई और फॉर्मेट आपके टीचर ने दिया है तो आपको उस हिसाब से करना पड़ेगा। लेकिन जो क्वेश्चन है वो मोस्ट प्रोबेबली डेटाबेस का ही होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट सारे टॉपिक कवर किए हैं जो प्रैक्टिकल है, क्रिएट डेटाबेस से लेकर के रिपोर्ट्स तक। तो create database, create table, queries, queries के बाद फॉर्म्स और फॉर्म्स के बाद रिपोर्ट्स। तो इतनी चीजें ओपन ऑफिस डेटाबेस में है जो Unit 3 में है। तो यहाँ पे हम कंसिडर करेंगे, यहाँ पे हम देखेंगे। और मैंने जनरली यहाँ पे क्वेश्चन जो दिए हैं वो एसक्यूएल कमांड लिखने के लिए दिए हैं। क्यों? ताकि इसका रीजन ये है कि कभी-कभी आपके थियरी एग्जाम में भी एसक्यूएल कमांड्स लिखने के लिए क्वेश्चन आता है, तो इसलिए मैंने उसको मद्देनजर रखते हुए यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन दिए है। तो चलिए देखते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊंगा एक ऑनलाइन ई लर्निंग प्लेटफॉर्म के बारे में। काफी स्टूडेंट्स मुझे मैसेज करते हैं, मुझे ईमेल्स आए हैं, कमेंट करते हैं कि सर कोई प्रोफेशनल कोर्सेज हो तो बताओ। तो यहाँ पे जो भी स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड है इंजीनियरिंग के लिए, उनके लिए ये कोर्सेज है। मेरे पास एक प्लेटफॉर्म है, इसका कोर्सेज मैं आपको यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ। तो वीडियो देखिए और समझिए इसमें किस तरीके से आप एनरोल कर सकते हैं। तो ये प्लेटफॉर्म का नाम है ई कीड़ा डॉट कॉम। तो ई कीड़ा डॉट कॉम यहाँ इंजीनियर्स, इंजीनियर्स के लिए प्रोवाइड करता है डिफरेंट ई लर्निंग कोर्सेज। इस कोर्सेज में आपको मिलेगा online engineering content, career centric ecosystem मिलेगा जहां पे लाइव चैट सपोर्ट है, आप फोन कॉल पे भी सपोर्ट पा सकते हैं। Building sustainable career for students and young professionals. तो यहाँ पे क्या-क्या चीजें हैं, तो यहाँ पे 10 लाख से ज्यादा इनकी रीच है, स्टूडेंट्स इतने ज्यादा है कम्युनिटी। उसके बाद कैरियर्स 100 प्लस कैरियर्स कवर्ड है।
टेन प्लस इंजीनियरिंग बैचेस है, फिफ्टी फाइव हंड्रेड प्लस कोर्सेज है, फिफ्टी थाउजेंड प्लस वीडियोज है और fifteen thousand plus hours of content यहाँ पे अवेलेबल है। ये प्लेटफॉर्म पे आपको जो प्रोडक्ट्स है वो इतना ही नहीं कि सिर्फ engineering but corporate job career tracks भी अवेलेबल है, प्रो कैरियर कोर्सेज अवेलेबल है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम कोर्सेज अवेलेबल है जैसे गेट वगैरह, प्रोफेशनल कोर्सेज भी अवेलेबल है स्पेसिफिक, जैसे आपको सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का करना है, वेबसाइट डेवलपमेंट का करना है, ऐप डेवलपमेंट का करना है, ऐसे कोर्सेज यहाँ पे ये लोग लाते रहते हैं। और एकेडमिक सब्जेक्ट जो इंजीनियरिंग के हैं उसके भी कोर्सेज अवेलेबल है। तो यहाँ पे देखिए ये जो टोटल ई कीड़ा जो भी प्लेटफॉर्म है उसकी कम्युनिटी अभी 12 लाख से ज्यादा हो गई है स्टूडेंट, और वो सारे ट्रस्टेड यहाँ पे है जिन्होंने भी कोर्सेज किया है। Thirty plus engineering government exam जो है वो कवर करते हैं, eight plus corporate job career tracks यहाँ पे है, fifty plus certification courses available है, five hundred plus industry case studies यहाँ पे अवेलेबल है, twenty plus soft skill courses और two hundred fifty plus academic subjects available है। तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कंप्यूटर इंजीनियरिंग और आईटी इंजीनियरिंग दो कोर्सेज है जो आपके लिए सूटेबल है। तो जो भी Computer Science या आईपी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा कोर्सेज, अगर आप करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं। तो इसमें देखिए कंटेंट्स 1200 ओवर का अवेलेबल है, नंबर ऑफ वीडियोज यहाँ पे है 4800 और 300 टेस्ट एंड क्विजेस है। सब्जेक्ट्स कौन कौन से रहेंगे, तो जिनको भी इसमें इंटरेस्ट है आप यहाँ पे डिफरेंट सब्जेक्ट जो देख पा रहे हैं ये सारे सब्जेक्ट इसमें आ जाएंगे। उसके बाद अगर हम बात करेंगे आईटी इंजीनियरिंग की, तो आईटी इंजीनियरिंग में 13 प्लस सिक्सटी आवर्स का कोर्स अवेलेबल है कंटेंट, नंबर ऑफ वीडियोज 5440 है, 340 टेस्ट एंड क्विजेस है। यहाँ पर भी सब्जेक्ट्स आप देखेंगे तो काफी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स है जैसे सी, सी प्लस प्लस और यहाँ पे देखिए सस्टेनेबल एनर्जी, जावा प्रोग्रामिंग भी अवेलेबल है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग अवेलेबल है, पाइथन भी अवेलेबल है, वेबसाइट डेवलपमेंट अवेलेबल है, मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट अवेलेबल है। तो ये सारे कोर्सेज है। इसके अलावा digital forensic and hacking techniques भी यहाँ पे कोर्सेज है, पूरा एक कोर्स है, एक सब्जेक्ट है, तो आपको यहाँ पे काफी फायदा होगा। तो आज ही एनरोल करिए। इसके फीस की बात करेंगे तो अगर आप मंथली करना चाहते हैं, वैसे इंजीनियरिंग 4 साल का होता है, तो यहाँ पे आपके पास मंथली ऑटो पे का भी फैसिलिटी अवेलेबल है जो सिर्फ 299 में आपको पड़ेगा। अगर आप ईयरली पे करना चाहते हैं तो 2400 है, 2 इयर्स में पे करना चाहते हैं तो 3600 है, 3 इयर्स में पे करना चाहते हैं तो 4500 है और 4 इयर्स में यहाँ पे 5400 में हो जाएगा। तो इतने सस्ते में इंजीनियरिंग का कोर्सेज अवेलेबल होना मैं तो कहूंगा कि मुश्किल है। तो यहाँ पे अवेलेबल है, आज ही एनरोल करिए www.ekeeda.com। अगर आप इसके ऊपर एनरोल करते हैं तो आपको हमारा रेफरल कोड भी अवेलेबल है जिसके जरिए आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल सकता है। तो रेफरल कोड जब आपको पूछता है तो आप ये डाल दीजिए E A P S A N six two और यहाँ पे जो कूपन कोड है हमारा वो है ट्यूटोरियल 10, इसको यूज करके आप इसको अवेल कर सकते हैं। तो जाइए अभी और एनरोल कीजिए।
तो सबसे पहले स्ट्रक्चर की बात करेंगे। मैंने जो आपको बताया सेम आपको इस आर्टिकल में मिल जाएगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूं मैं। तो देखिए सबसे पहले प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो डीबीएमएस का है वो देखते हैं यहाँ पे। तो ये है क्वेश्चन इसका। इससे पहले मैंने थोड़ा बहुत यहाँ एक्सप्लेन किया, आपको बता देता हूँ कि क्या क्या चीजें हैं। तो ये स्ट्रक्चर मैंने जो बनाया है प्रैक्टिकल का वो कुछ इस प्रकार से है। तो सबसे पहले practical question DBMS ten marks का मैंने लिया है यहाँ पे। इसमें create database, create table, insert records, तो ये सब मिला करके यहाँ पे चार यहाँ पे लिए हैं, तो चार इस तरीके से आएंगे। क्वेरीज एसक्यूएल कमांड्स तीन आएंगे, क्रिएट फॉर्म्स दो है और ये है आपका एक क्रिएट रिपोर्ट। तो इस तरीके मैंने इस तरीके से मैंने बनाया है। तो यहाँ पे कितनी क्वेरीज है, कितने एसक्यूएल कमांड है और ये किस तरीके से होगा, चलिए इसको अब देखते हैं। प्रोजेक्ट वर्क या तो फील्ड विजिट आपने जो भी किया है प्रोजेक्ट वर्क, उसके बारे में भी मैंने एक ऑलरेडी एक सैंपल बना करके दिया है, उसका डॉक्यूमेंटेशन बहुत जल्द देने वाला हूं मैं, तो शॉर्ट टाइम में देने वाला हूं। अभी वो एंड होने की तैयारी में है, जो मैंने डिपार्टमेंट और स्टाफ का आपको एक प्रोजेक्ट बना करके दिया था। दूसरा एक और प्रोजेक्ट मैं बनाने वाला हूं स्टूडेंट मैनेजमेंट के ऊपर या स्कूल मैनेजमेंट के ऊपर है वो। तो स्कूल के रिलेटेड फीस, मार्कशीट और स्टूडेंट का डेटा तीनों को मैनेज करता हुआ एक और प्रोजेक्ट रेडी कर रहा हूं मैं, तो वो भी आपको शॉर्ट टाइम में मिल जाएगा। तो ये दो प्रोजेक्ट आपको काम आएंगे। तो ये प्रोजेक्ट पांच मार्क्स में है, या तो फील्ड विजिट अगर हुई है तो उसका रिपोर्ट आपको सबमिट करना होता है। पोर्टफोलियो practical file वो ऑलरेडी practical file में दे चुका हूं, और वाइवा वोस पांच मार्क का यहाँ पे रखा है। तो इस तरीके से ten plus five plus five plus five, तो ये ट्वेंटी फाइव मार्क्स का हो जाएगा। चलिए देखते हैं कौन कौन सी क्वेरी यहाँ पे कंसीडर की है। तो सबसे पहले क्वेश्चन में देखिए आप, ये है प्रैक्टिकल क्वेश्चन। आपको अगर और प्रैक्टिकल क्वेश्चन चाहिए हो डीबीएमएस पे तो ये लिंक पे चले जाइए, आपको मिल जाएंगे। तो उसी को उसी को देख करके आप करिए, अच्छा रहेगा आपके लिए। मैंने कुछ क्वेश्चंस वहां पे डाले हुए हैं। तो चलिए सबसे पहले टेन मार्क्स में जो है create a database exam and create a table marksheet having the following structure. तो डेटाबेस एग्जाम और मार्कशीट स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाना है। इसके बाद देखिए स्ट्रक्चर यहाँ पे दे दिया है, तो स्ट्रक्चर कॉमन यहाँ पे है, कॉलम नेम, डेटा टाइप और size, insert few records into the table. तो यहाँ पे मैंने स्टेप्स लिख दिए हैं, create a new database exam using wizard. तो आपको भी आंसर में ये लिखना है। आंसर जैसे वहां पे होगा तो एक तो कंप्यूटर पे आपको बनाना है, कंप्यूटर पे क्रिएट करना है, उसके बाद यहाँ पे स्टेप्स लिख दीजिए आपके आंसर शीट में। तो जो आंसर शीट प्रोवाइड की जाएगी, मैं तो देता हूं, मैं स्टैंडर्ड प्रोसीजर में ऐसे करता हूं कि आंसर शीट दे देता हूं, उसमें स्टूडेंट स्टेप्स लिखते हैं और जो उनके हार्ड कॉपी होते हैं उसको जो बनाते हैं सॉफ्ट कॉपी में, उसको भी हार्ड कॉपी अटैच कर देता हूं प्रिंट आउट लगा करके। तो इतनी मेहनत यहाँ पे थोड़ी बहुत करते हैं ताकि रिकॉर्ड सेफ रहे। तो रिकॉर्ड्स को देखते हुए ये सारी चीजें मैं करता हूँ। तो यहाँ पे ये स्टेप लिखे हैं, वैसे सेम स्टूडेंट्स को स्टेप लिखना है आंसर के लिए। तो यहाँ पे एग्जाम डेटाबेस कैसे क्रिएट होगा विजार्ड से, तो वो मैंने यहाँ पे पूरे स्टेप्स लिखे हैं, आप भी अपने हिसाब से अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है क्रिएट अ टेबल मार्कशीट। तो मार्कशीट टेबल क्रिएट करने के लिए यहाँ पे मैंने ये स्टेप्स लिखे हैं कि किस तरीके से बनेगा। उसके बाद है इंसर्टिंग रिकॉर्ड, और रिकॉर्ड इंसर्ट करने के लिए भी है। उसके बाद question 2, do the following queries. तो यहाँ पे 6 क्वेरी दी है, तो हाफ मार्क में एक क्वेरी दी है, तो ऑलमोस्ट सारी क्वेरीज कैसे होगी उसका एसक्यूएल कमांड यहाँ पे लिखे हैं, तो आपको भी एसक्यूएल कमांड लिखने हैं। तो इस तरीके से लर्न कर लीजिए। एसक्यूएल कमांड का वीडियो आपको मिल जाएगा, मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका प्लेलिस्ट है वो दे दूंगा एसक्यूएल कमांड का, तो वहां जाकर के आप लर्न कर सकते हैं अगर आप अभी तक नहीं सीखे हैं तो, ताकि एसक्यूएल कमांड इंपॉर्टेंट है। एग्जाम, थियरी एग्जाम में भी पिछले साल के पेपर में हमने देखा था ये क्वेश्चन ऐसा आया हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे डाल के रखा है। चलिए आगे, क्रिएट फॉर्म्स। तो फॉर्म तो सिंपल क्रिएट करने के यहाँ पे स्टेप्स लिखने हैं और कुछ लिखना नहीं है। और क्रिएट रिपोर्ट वाला क्वेश्चन लिया है, तो यहाँ पर भी रिपोर्ट के स्टेप्स आएंगे और कुछ आएगा नहीं। तो इस प्रकार से स्टेप्स लिख दीजिए। फिर प्रोजेक्ट वर्क जो है यहाँ पे पूरा मैंने वीडियो भी लिंक कर दिया है, तो आप वहां जाकर के देख सकते हैं इसे। उसके बाद जो रहेगा आपका वाइवा, तो वाइवा तो आपको जनरली मिल जाएगा। मैं वाइवा के भी कुछ क्वेश्चंस है यहाँ पे अटैच कर दूंगा, तो उसमें से डेटाबेस के और Web Applications के जो क्वेश्चंस है वो आपको कंसीडर करने हैं, तो उसकी भी लिंक आपको मिल जाएगी। सो आई होप जो वीडियो दिया है Practical Paper का आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है, पसंद आया है तो लाइक जरूर करिए, शेयर करिए अपने क्लासमेट्स के साथ, और आप अगर टीचर हैं तो अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर करिए, उनको भी यहाँ पे आइडिया लग जाएगा प्रैक्टिकल का, आपको भी प्रैक्टिकल कंडक्ट करने में आसानी रहेगी। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनी पढ़ाई का ख्याल रखें, ऐसे ही वीडियोस देखते रहें, लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस करिए और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much for watching, tata, bye bye.